आचार्य जी, ये श्लोक सत्ताईस में भगवान कृष्ण कहते हैं कि कर्म, खाना, हवन, दान सब मेरे को अर्पण कर। तो क्या ये जो कल बात हुई थी राम खुमारी में खुमारी में करते हुए करना वही अर्पण वैसे ही है कि या कुछ अलग है?
अपने जगत का सारा कारोबार मुझे लक्ष्य बनाकर कर। दुनिया में इन्हीं चीज़ों का कारोबार होता है ना, खाना पीना, धन दौलत, इन्हीं चीज़ों का। तो अरे जगत में हो तो कारोबार तो करोगे ही। ये सारा कारोबार ये याद रखते हुए कर कि तुझे ज़रूरत सिर्फ मेरी है। जगत में जब तक हो कोई कुछ कारोबार करेगा, कोई कुछ करेगा, पर जो भी कारोबार कर रहे हो उसमें ये पूछते चलो कि ये जो मैं कर रहा हूं इसका संबंध कृष्ण से है या नहीं है। अगर है तो और करूंगा, नहीं है तो बिल्कुल नहीं करूंगा। और कृष्ण माने सत्य, सच्चाई की तरफ बढ़ रहा हूं अगर मैं ये सब करके तो और करूं, और नहीं बढ़ रहा तो काहे समय खराब कर रहा हूं।
आपने अभी समझाया कि सबसे मूल बात है नियत, कि नियत जब तक नहीं होगी आप कुछ भी कर लेंगे तब तक कुछ बात बनेगी नहीं। तो एक साधक के लिए नियत और नियत पे कैसे काम करें कि नियत ही बदल जाए?
परखना होता है। नियत के साथ, नियत की रक्षा के लिए जो चीज़ जुड़ी होती है उसका नाम है बेहोशी। तुम्हें साफ पता ही चल जाए कि तुम बदनीयत हो तो तुम अपने आप को ही बर्दाश्त नहीं करोगे। बदनीयती छुपी इसलिए रह जाती है क्योंकि बदनीयती के साथ मदहोशी भी होती है। अगर बदनीयती हो और मदहोशी न हो तो तुम्हारा होश ही तुम्हारी बदनीयती को उजागर कर देगा, उसकी पोल खोल देगा। और अपनी मर्जी से कोई बदनीयत रहना थोड़ी चाहता। एक बार तुम्हें दिख गया कि तुम बदनीयत हो, तुम तुरंत चौंक के उठ बैठोगे, तुम कहोगे अरे मैं इतनी गलत नीयत से काम कर रहा था। आदमी सिर्फ गलत दिशा जा नहीं रहा होता, वो गलत दिशा बेहोशी में जा रहा होता है। अब दो बातें हैं, पहली बात तो दिशा गलत है, दिशा भ्रमित है, और दूसरी बात बेहोश है, तो गलत दिशा पलट भी नहीं सकता। जिस दिशा जा रहा है उसी दिशा जाता रहेगा।
नीयत को परखते चलो, बार बार पूछो मैं चाह क्या रहा हूं ये सब करके। और ये बहुत बहुत निर्मम प्रश्न है, झुंझला जाओगे। ज्यादातर कम काम अपने जीवन में इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि हम कभी ये देखते ही नहीं कि वो काम हम क्यों कर रहे हैं। तुम किसी से उलझ रहे हो, किसी से मीठी बात कर रहे हो, किसी से कड़वी बात कर रहे हो, अगर उसी पल रुक के तुमने कहा ये जो मैं कर रहा हूं ये मैं कर क्यों रहा हूं, क्योंकि शातिर तो मैं हूं ही, बिना नियत के, बिना मतलब के, बिना स्वार्थ या उद्देश्य के तो मैं कुछ करता नहीं। तो मैं जो भी कुछ कर रहा हूं उसमें कुछ ना कुछ मेरा मंशा मंसूबा तो छुपा हुआ है। वो मंसूबा है क्या, ये जैसे ही पूछोगे परेशान हो जाओगे, क्योंकि मंसूबा अधिकांशतः तुम अपना काला ही पाओगे। तो हमने तरीका निकाला है, क्या? हम पूछेंगे ही नहीं कि क्या चल रहा है, हम पूछेंगे ही नहीं कि हम ये कर क्या रहे हैं, एग्जैक्टली what, ये हम पूछेंगे ही नहीं। समस्त अध्यात्म जिज्ञासा से शुरू होता है ना, जिज्ञासा ही नहीं तो फिर क्या। जिज्ञासा का ही दूसरा नाम कष्ट है। तो कभी मैं कहता हूं अध्यात्म शुरू होता है दुख से, और कभी कहूंगा अध्यात्म शुरू होता है जिज्ञासा से। वेदना भी कह लो चाहे उसे, और चाहे जिज्ञासा कह लो, चाहे दुख कह लो। इसीलिए वेदना का संबंध वेद से है। वेद माने जानना भी, और वेदना माने दुख बर्दाश्त करना। तो जिज्ञासा ही दुख है। इसका अर्थ ये नहीं कि तुम जिज्ञासा ही खत्म कर दोगे, जिज्ञासा ही तो दुख है, तो जिज्ञासा काहे को रखें। जिज्ञासा दुख की अभिव्यक्ति है, अभिव्यक्ति होगी दुख की तभी तो दुख मिटेगा। जिज्ञासा हम रखते ही नहीं, कभी पूछते ही नहीं है चल क्या रहा। हम ऐसे व्यवहार करते हैं जैसे हमें तो सब कुछ पता ही है। या, या, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली, ये जो शब्द है ना ऑब्वियसली, इससे ज्यादा मूढ़तापूर्ण शब्द और खतरनाक शब्द पूरे व्याकरण में नहीं है। ऑब्वियसली, जैसे कि तुम्हें दिख ही रहा हो सब कुछ, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली, या फिर I know, I know, पता कुछ नहीं है और बता रहे हैं।
पता किया करो, थमा करो, अपने कर्मों पे नजर डाला करो, अपने दिन को गौर से देखा करो। ये दिन भर जो कर रहा हूँ, इसको ये बोला, इसको ये लिखा, इससे ये बात कही, इन सब में मेरा इरादा क्या है? पूछा करो, बच्चों चाहते क्या हो? क्योंकि बिना चाहे तो तुम कुछ करोगे नहीं, इतने निस्वार्थ तो तुम हो नहीं, कुछ ना कुछ हासिल तो तुम करना ही चाहते हो। काहे पे तुम्हारी नजर है, चाह क्या रहे हो? फिर नीयत खुलेगी।
जनरली अध्यात्म में हम लोग प्रकृति की और आत्मा की बात करते आए हैं। तेरहवें श्लोक में दैवी प्रकृति की बात कृष्ण कह रहे हैं। दैवी।
दैवी प्रकृति को तुम आत्मा की तरह पढ़ सकते हो। हम्म? एक तो वो है जो साधारण प्रकृति है, उसको आप प्रकृति ही जानते हैं। यहाँ पर कह रहे हैं कि महात्मा जन हैं जो दैवी प्रकृति के आश्रित जीते हैं। उसको ऐसे पढ़िए कि जो कृष्ण सत्ता के आश्रित जीते हैं, जो सत्य आत्मा के आश्रित जीते हैं।